Hello guys, आज का दिन बहुत ही खास है मेरे लिए। आज मैं कराने जा रहा हूँ मेरे आंखों का operation, मतलब मुझे मिलने वाली ये चश्मे से मुक्ति। ये operation LASIK laser procedure से करने जा रहा हूँ। लेसिक लेज़र के टाइप्स रहते हैं, बेसिक लेसिक से स्माइल लेसिक तक इसके प्रोसीजर या टाइप रहते हैं, ऐसे बोल सकते हो आप। मैंने जो ऑपरेशन प्रोसीजर सिलेक्ट किया है वो एक बेसिक लेसिक टाइप है। बेसिक लेसिक की कॉस्टिंग थोड़ी अफोर्डेबल रहती है। जैसे जैसे आप एडवांस टाइप में जाओगे वैसे वैसे कॉस्टिंग बढ़ती जाएगी। हालांकि स्माइल लेसिक की कॉस्टिंग थोड़ी ज़्यादा थी। वैसे मुझे बेसिक लेसिक अफोर्डेबल लगी तो मैं बेसिक लेसिक करने जा रहा हूँ। ये जो ऑपरेशन मैं जो करने वाला हूँ वो Mehta international eye institute Colaba Mumbai से करने वाला हूँ। और जो डॉक्टर ऑपरेशन करने वाले हैं उनका नाम डॉक्टर केकी मेहता है, जो कि पद्मश्री अवार्डेड है, तो बहुत ही रेप्यूटेड डॉक्टर है। सुना है बहुत दूर दूर से यहाँ पे लोग ऑपरेशन के लिए विजिट करते हैं। मैं कोई इनका प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बस मुझे लगा कि एक छोटी सी जानकारी आपके साथ शेयर करूँ। आजकल हर कोई सोचता है कि चश्मा कैसे हटाए। नॉर्मली यूथ जनरेशन में इसका अट्रैक्शन बढ़ रहा है। वैसे मैं तो एक ट्रैवल ब्लॉग बनाता हूँ, कभी घूमने जाता हूँ तो ऐसा महसूस होता था कि शूट करते समय ग्लास में रिफ्लेक्शन आ रहे, या फिर फ़ोटो निकालने के बाद लगता था ग्लास में रिफ्लेक्शन आए, तो थोड़ा मूड ऑफ होता था। तो बस मुझे एक कारण मिल गया ऑपरेशन का। वैसे मेरा अभी ऑपरेशन है आज 11:30 बजे और मैं निकलने वाला हूँ मेरे वाइफ के साथ। तो चलिए शेयर करता हूँ आज का मेरा एक्सपीरियंस। वैसे ये बेसिक लेसिक ऑपरेशन के लिए मैं पे करने वाला हूँ 40,000। लेसिक सुटेबिलिटी के लिए कुछ टेस्टिंग किए जाते हैं, उसमें आपको पता चलेगा कि आपकी आंखें लेसिक ऑपरेशन के लिए सूट है या नहीं, अगर है तो कौन सा लेसिक टाइप सूट है, ये सब चेकिंग इसमें की जाती है। और फिर उसके बाद आई ड्रॉप चालू होते हैं। तो लगभग 43,000 ये ऑपरेशन के लिए मैं पे करने जा रहा हूँ। ऑफकोर्स इसमें आपके नेगोशिएशन पे भी कॉस्ट डिपेंड हो जाती है। जब आपकी काउंसलिंग की जाती है तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो निकलने का टाइम हो रहा है, तो आगे की बात वहाँ पे जाके ही देखते हैं। अभी हम CST से ससून डॉक जा रहे हैं, लोकल टैक्सी की है और जा रहे हैं हम केकी मेहता आई इंस्टीट्यूट। अभी मेरे पीछे देख रहे हो वो है मेहता इंटरनेशनल आई इंस्टीट्यूट। यहाँ पे मेरा ऑपरेशन होने वाला है, तो चलिए जाता हूँ मैं अंदर ऑपरेशन के लिए।
अभी मेरा हो चुका है ऑपरेशन, मैं आया हूँ बाहर, अभी जा रहा हूँ तुरंत घर और रेस्ट करने बोला है आज। बाकी मैं वीडियो घर पे जाके बताता हूँ आपको पूरी डिटेल्स। बस 10 मिनट का जुगा था, इतना मैं अभी फ़िलहाल बोल सकता हूँ। बस अभी जा रहा हूँ, फटाफट घर जा रहा हूँ।
तो अभिषेक, आंखें बंद की है ना?
हाँ बंद तो की है, क्योंकि डॉक्टर ने ही बोला है बंद करो और सिर्फ खाते पीते समय ही <laughs> आंखें खोलना। अभी वैसे कैमरा किधर है वो भी नहीं पता मुझे, लेफ्ट में ही रहेगा, करेक्ट?
<laughs> राइट।
तो लगभग 6 घंटे हुए मेरा ऑपरेशन होके और मैं घर पे ये चश्मा डाल के बैठा हूँ, लाइक ब्लैक गॉगल आप देख रहे हो। एक्चुअली मुझे बताया कि घर पे रहोगे तो इवनिंग के टाइम आप ये ट्रांसपेरेंट भी पहन सकते हो, और नॉर्मली ये काला गॉगल डे टाइम में पहनना है, बट सोचा मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो थोड़ा रेस का इफेक्ट नहीं होना चाहिए, इसलिए मैंने गॉगल डाला है। बट नॉर्मली रिकमेंड नहीं है कि उसी दिन टीवी और मोबाइल देखना या फिर कंप्यूटर पे काम करना। तो बस आपको दिखाने के लिए मैंने ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी ये मैं बंद कर रहा हूँ क्लिप। आज मेरा थर्ड डे है और मैं जा रहा हूँ वापस हॉस्पिटल। आज रूटीन चेकअप है, एक प्रोसीजर रहता है तो उसमें एक रूटीन चेकअप भी होता है, तो देखते हैं। और जा रहा हूँ आज हॉस्पिटल, आज मुझे बेटर लग रहा है। तो फाइनली मेरा आज का जो चेकअप था वो हो गया है। डॉक्टर ने जस्ट I के 2 फ्लैप रहते थे वो निकाले और रीडिंग के लिए बताया मुझे रीड करने के लिए, और काफ़ी सारी चीज़ें मुझे रीड करने आई। तो काफ़ी अलग एक्सपीरियंस था और अच्छा एक्सपीरियंस था। ये मैं इसलिए पहन रहा हूँ क्योंकि 6 दिन के लिए मुझे डे टाइम में ये काला चश्मा पहनना है। और अभी मैं जा रहा हूँ घर और एक नई दुनिया को देखने वाला हूँ जो है बिना चश्मे की। <laughs> तो चलो जाता हूँ और आगे का रिव्यू मैं घर में जाके देता हूँ आपको। तो ये है मेरा लेसिक ऑपरेशन का एक्सपीरियंस। काफ़ी अलग और अच्छा महसूस हो रहा है ये चश्मा उतार के, नहीं नई ज़िंदगी लग रही है लगभग, क्योंकि आप हैबिचुअल होने के लिए टाइम लगता है। मैं कभी कभी ऐसा मुझे लगता है कि चश्मा पहना है और मैं निकलने वाला हूँ अभी, बट एक अलग मज़ा है इसमें, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है अभी। तो मज़े कीजिए, खुश रहिए, नई नई जगह का आनंद लीजिए और क्या चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।